shree shivay namastubhyam, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल प्रतिमास यूनिक डायरी में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको गुरुवार के दिन किए जाने वाले उपाय बताएंगे, जो कि दो उपाय बताने वाले हैं। पहला उपाय होगा मनोकामना पूर्ति के लिए और दूसरा उपाय घर की परेशानियों के लिए, गृह कलेश और बीमारियों के लिए होगा। दो उपाय बताएंगे जो कि आपको गुरुवार तिथि के दिन करने हैं। आते हैं पहले उपाय पर। पहला उपाय जो है वो है मनोकामना पूर्ति के लिए। आपकी कोई मनोकामना है, कोई इच्छा है, चाहते हैं कि आपका ये काम पूरा हो जाए, पूर्ण हो जाए, बहुत दिनों से नहीं हो रहा है, अटक गया है, तो ऐसी कुछ इच्छा है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। गुरुवार के दिन सुबह से शाम तक कभी भी ये उपाय आप कर सकते हैं। <coughs> इसके लिए चाहिए होगा आपको तांबे के लोटे में एक लोटा शुद्ध जल ले लेना है, अपने घर का लेना है। साथ ही साथ आपको थोड़ी सी हल्दी चाहिए होगी। थोड़ी सी का मतलब है एक चम्मच हल्दी, छोटा चम्मच हल्दी, इतनी हल्दी चाहिए होगी। वो हल्दी आपको ले लेना है। अगली चीज़ जो आपको चाहिए वो है एक दीपक बनाना होगा। दीपक आपका लंबी बत्ती का रहेगा इस बार और घी का दीपक रहेगा। मिट्टी का चाहे तो मिट्टी का बना लें, आटे का चाहे तो आटे का बना लें, कैसा भी आप ले सकते हैं। तीन चीज़ें हो गई। ये तीन सामग्री हमको मुख्य रूप से चाहिए होगा। इसके अतिरिक्त चाहिए होगा रुद्राक्ष। रुद्राक्ष अब कैसा भी हो, आपके घर में जो भी है, जैसे तीन मुखी है, पंचमुखी है, सात मुखी है, जैसा भी एक मुखी है, कैसा भी रुद्राक्ष आपके घर में एक ही रुद्राक्ष चाहिए, वो एक रुद्राक्ष ले लेना है, जो भी आसानी से आपको मिल जाए एक रुद्राक्ष। उसको आपको पानी में थोड़ा देर के लिए रख देना है, करीब बीस इक्कीस मिनट तक, इक्कीस मिनट तक आपको पानी में उसको रखना है। उसके बाद वो रुद्राक्ष निकाल लेना है आपको, जहाँ से आपने रख, जहाँ आप रुद्राक्ष अपना रखते हैं, जहाँ से आप लेकर आए थे वहीं पर उस रुद्राक्ष को रख दीजिएगा और वो जल आपको रख देना है, ठीक है। उस लोटे में डाल देना है, मिला देना है। जो आपने एक लोटा जल लिया था उसी में वो रुद्राक्ष वाला जल भी आपको मिला देना है। ये सारी सामग्री लेकर के आपको किसी भी बेलपत्र के पेड़ के नीचे, जो कि आपके घर के आसपास है या अगर मंदिर में है तो मंदिर के पास चले जाएं, जो भी आसानी से बेल पेड़ मिल जाता है वहाँ पर कर लें। अगर जैसे घर में बहुत से लोग लगा के रखते हैं तो वहाँ पर भी आप ये उपाय कर सकते हैं। गमले में अगर बेल पेड़ लगा हुआ है तो वहाँ पहुँचकर सबसे पहले आपको उसकी जड़ में, बेल की जड़ के पास में जो आपने हल्दी ली है उससे स्वास्तिक बनाना है। अपनी अनामिका उंगली से नीचे, जड़ के पास नीचे अनामिका उंगली से स्वास्तिक बना दीजिएगा। हल्दी से, हल्दी का स्वास्तिक बनाना है आपको। उसके बाद जो दीपक लिया हुआ है वो दीपक आपको वहीं पर प्रज्वलित करना है। लंबी बाती का दीपक एक बार फिर से बता रहे हैं, वो दीपक उसी स्वास्तिक के ऊपर रख देना है हल्दी वाले और प्रज्वलित कर देना है। फिर आपके पास अभी बचता है वो जल।
जो कि आपका कैसा था, आ, आ, रुद्राक्ष वाला जल जो है। अब ये करने के बाद आपको मनोकामना अपनी व्यक्त करनी है, जो भी इच्छा है, मनोकामना है, वो आपको मांगनी है। 7 दिन के अंदर आपकी मनोकामना पूरी होगी। अब जो जल है वो आपको ऐसे ही नहीं चढ़ाना है, जल को पहले अपने हाथ में लेना है, दाहिने हाथ में उड़ेलिए और उस हाथ से चढ़ा देना है, फिर उड़ेलना है, फिर चढ़ा देना है। ऐसा आपको आ, मतलब इस तरह से चढ़ाना है कि जैसे 5 बार में या 7 बार में, 11 बार में, 21 बार में, इस तरह के नंबर में आपको वो जल ख़त्म करना है चढ़ा करके। पहले आपको दाहिने हाथ के हथेली में मतलब अंजलि में आपको लेना है जल और फिर बेलपत्र पे अपने हाथ से चढ़ाना है। इस तरह से आपको नंबरिंग बता ही दिया किस तरह से रखनी है, करके चढ़ाना है। और अपनी मनोकामना shree shivay namastubhyam कहना है, फिर अपनी मनोकामना जो भी है कहनी है। अब मनोकामना ऐसी होनी चाहिए कि मतलब जो पूरी हो सके, जिसके लिए आप कई दिन से प्रयासरत हैं। ऐसे ही नहीं कि कुछ भी टाइम पास के लिए आप मांग रहे हैं जो संभव भी नहीं है, ऐसी चीज़ें ना मांगना है, ठीक है। 7 दिन के अंदर आपकी मनोकामना पूर्ण होने के आपको लक्षण दिखने शुरू हो जाएंगे कि हाँ, मनोकामना अपनी पूर्ण हो रही है। दूसरे उपाय पर आ जाते हैं। दूसरा उपाय, अगर घर में आपके कोई भी परेशानी बनी हुई है, जैसे बीमारी है, अगर कोई सदस्य अक्सर बीमार रहता है या कोई ना कोई बीमार ही रहता है, बीमारी की समस्या घर में लगी रहती है, या तो फिर घर में क्लेश बहुत ज़्यादा है, घर के सदस्य की आपस में नहीं बनती है, कोई किसी को कुछ भी कह देता है, बच्चे परेशान रहते हैं, इस तरह की घर की जो समस्याएं हैं आपकी, या धन पैसा नहीं टिकता है, व्यापार नहीं चल रहा है, परेशानियों में बहुत आप उलझे हुए हैं, कभी भी घर में खुशहाली नहीं रहती है, शांति नहीं रहती है, लड़ाई झगड़ा बना हुआ है, इस तरह की समस्याओं से निजात पाने के लिए, परेशानियों को दूर करने के लिए, बीमारी को दूर करने के लिए, या फिर गुरु ग्रह आपको मजबूत करना है अपना, कि आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर दे, भाग्य साथ नहीं दे रहा है, इस तरह की चीज़ों के लिए आपको ये उपाय करना है। सबसे पहले इसके लिए लेना होगा आपको पीला चंदन, थोड़ा सा ज़्यादा चंदन लेना है, जैसे पाउडर जैसा आता है ना, वो चंदन आपको लेना है, पेस्ट जैसा बना लेना है। पाउडर का काफ़ी थोड़ा चंदन 2 चम्मच तक ले लेना है, पेस्ट बना करके अच्छे से। ये चंदन ले लिया आपने, पीला चंदन। अब उसके बाद आपको लेनी है दूर्वा घास। दूर्वा घास कोई काउंटिंग नहीं है कि कितनी ही लेनी है, 5 ले लेना, 7 ले लेना, 11 ले लेना, जितनी आसानी से आपको मिल जाती है उतनी दूर्वा घास ले लेना है। साथ ही साथ आपको लेना है तांबे के लोटे में 1 लोटा शुद्ध जल अपने घर से ले लेना है। अगली चीज़ जो आपको लेनी है वो है एक खाली पात्र, क्योंकि हमको जल भी इकट्ठा करना होगा, तो एक खाली पात्र, कोई कटोरी या बड़ा बर्तन ले लेना है जिसमें आप जल इकट्ठा कर सकें। और सारी सामग्री लेकर के आपको चले जाना है शिव मंदिर, शिवलिंग के पास। सुबह जाना चाहें तो सुबह कर सकते हैं ये उपाय, शाम को करना चाहें तो शाम को, टाइम का कोई भी वो नहीं है। और ये आप किसी भी दिन ये उपाय कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप गुरुवार के दिन ही ये उपाय करें, जैसी आपकी समस्या हो उस तरह से कर सकते हैं।
जब आप शिवलिंग के पास पहुंच जाएं तो सबसे पहले आपने जो पीला चंदन लिया हुआ है उस पीले चंदन के लेपन को माता अशोक सुंदरी के स्थान पर अच्छी तरह से लेपन करना है, लेप लगाना है। मतलब अच्छे से खूब मोटा सा परत लेयर जिसे कहते हैं वो आप अच्छे से माता अशोक सुंदरी के स्थान पे लगा दीजिएगा। पीले चंदन की जो आप पेस्ट लेकर के गए हैं बहुत अच्छे से लगाना है आपको, उस स्थान को पूरे को पीला कर देना है। उसके बाद जो दूर्वा आपने ली हुई है वो दूर्वा उस पीले चंदन के ऊपर ही आपको अच्छे से चढ़ा देना है और तब तक आपको shree shivay namastubhyam कहते रहना है जब आप ये उपाय कर रहे होते हैं। दोनों चीज़ें कर ली आपने, फिर आपको जब कर लिया इतना तो आपको अपनी मनोकामना, इच्छा, जिस चीज़ के लिए आप ये उपाय बीमारी के लिए कर रहे हैं या फिर घर के क्लेश की मुक्ति के लिए कर रहे हैं, नौकरी के लिए कर रहे हैं, जिसके लिए भी कर रहे हैं वो आपको कहना है। यहाँ पर अपनी समस्या कहनी है, परेशानी कहनी है। इसके बाद जब आपने एक लोटा जल लिया हुआ है वो जल आपको शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है और आपको इससे पहले जब आप जल चढ़ाएंगे उससे पहले ही आपको जलाधारी के पास कटोरी रखनी है ताकि जो जल आप चढ़ाएंगे वो उस कटोरी, उस पात्र में इकट्ठा हो जाए। इस तरह से आपको करना है। किसी भी महादेव का नाम आप ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर बीमारी के लिए कर रहे हैं तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लें। अगर चाहते हैं आपके जीवन के दुख परेशानियां दूर हो जाए, भाग्य साथ देना शुरू कर दे, गुरु ग्रह मजबूत हो तो बृहस्पतेश्वर महादेव का नाम लें। बृहस्पतिवार के दिन कर रहे हैं तो बृहस्पतेश्वर महादेव का स्मरण कर लें। ऐसे ही चाहते बुध ग्रह मजबूत होता है तो बुद्धेश्वर महादेव का, शनिदेव को साढ़े साती ढैया चल रही है तो स्तनेश्वर महादेव का, चंद्रमौली महादेव, इस तरह से किसी भी महादेव का नाम लेते हुए आपको वो जल चढ़ा देना है। और जब जल इकट्ठा हो जाता है, पात्र में आपके इकट्ठा हो जाएगा, तब आपको वो दूर्वा वहाँ से उठानी है और उसी कटोरी में रख देनी है दूर्वा। भगवान भोलेनाथ से जो भी आपकी कामना है वो कामना कह देनी है और वो पात्र लेकर के वह अपने घर चले आना है। घर आने के बाद आपको घर के हर एक सदस्य के ऊपर वो जल छिड़कना है, साथ ही साथ घर के हर एक कमरे में, हर एक दीवार पर वो जल छिड़कना है। धीरे धीरे आपके घर की जो भी परेशानियां, समस्याएं हैं वो दूर होना शुरू हो जाएंगी। दोस्तों, इस वीडियो में आपको दो उपाय बताए हैं आपकी परेशानी से संबंधित। जो उपाय आपको आसान लगे वो उपाय करके एक बार को ज़रूर देखिएगा। आपकी मनोकामना, इच्छा जो भी है, परेशानी है, वो सारी परेशानियां दूर ज़रूर हो जाएंगी। भगवान भोलेनाथ, विष्णु भगवान की कृपा आप पर, आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। shree shivay namastubhyam. हर हर महादेव।